Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज इस वीडियो में मैं आपको दो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन बताऊंगा। पहली इन्फॉर्मेशन ये है कि बीडीएस के admission की लास्ट डेट 18 फरवरी 21 तक एक्सटेंड कर दी गई है और बीडीएस के लिए जो क्वालिफाइंग मार्क्स हैं वो कम कर दिए गए हैं, जो इस प्रकार से हैं। यूआर कैटेगरी के लिए जो पहले क्वालिफाइंग मार्क्स थे 147 थे, अभी 113 कर दिए हैं। ओबीसी के लिए 87 मार्क्स, एससी के लिए 87, एसटी के लिए 87, यूआरपीएच और ईडब्ल्यूएस पीएच के लिए 99 मार्क्स कर दिए गए हैं। इसके अलावा ओबीसी पीएच, एससी पीएच के लिए 87 मार्क्स कर दिए गए हैं। आयुष के लिए ये पहले ही कम कर दी गई थे क्वालिफाइंग मार्क्स। दूसरी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये है कि जो 15% वेटनरी के लिए वीसीआई की जो काउंसलिंग चल रही थी उसके लिए मॉपअप राउंड के लिए फ्रेश रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट 11 फरवरी शाम 5 बजे तक है। फ्रेश रजिस्ट्रेशन के लिए आपको सिक्योरिटी डिपॉजिट करनी होगी जो फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, या फिर जिन्होंने फर्स्ट और सेकंड राउंड में रजिस्ट्रेशन कर रखा है उनको भी सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट करनी होगी। जो सिक्योरिटी मनी होगी वो ओबीसी, एससी, एसटी के लिए फाइव थाउजेंड रुपीज़ होगी, जनरल कैटेगरी के लिए ये टेन थाउजेंड रुपीज़ होगी। ये आपको सिक्योरिटी मॉपअप राउंड के लिए डिपॉजिट करनी ही होगी। इसके अलावा जो फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं उन कैंडिडेट के लिए one thousand rupees registration fees अलग से लगेगी। जिन कैंडिडेट ने फर्स्ट और सेकंड राउंड में रजिस्ट्रेशन कर रखा है उनको रजिस्ट्रेशन फीस दोबारा से डिपॉजिट करने की आवश्यकता नहीं है, उनको सिर्फ ये सिक्योरिटी मनी ही डिपॉजिट करनी होगी। तो जिन कैंडिडेट ने सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट किया है वही मॉपअप के लिए एलिजिबल होंगे। तो इस प्रकार से ये दो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी काउंसलिंग के रिगार्डिंग जो मैंने आपको बताई हैं। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मैं आपको इसमें आगे इसका जो शेड्यूल है वो भी बता देता हूँ। ये इसमें जो फाइनल रिजल्ट होगा वो फिफ्टींथ फरवरी को आ जाएगा। इसके बाद में अलॉटेड जो सीट होगी, admission लेना है वो सिक्सटीन्थ से लेके ट्वेंटी टू फरवरी तक होगा। ये तो इस प्रकार से इसका शेड्यूल है वेटनरी का। बाकी अपडेट के साथ में आपसे फिर मिलेंगे, दोबारा से आपसे नए वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।